स्वागत है आप सभी का Naveen यूट्यूब चैनल में, my self नवीन। आज हम डिस्कस करेंगे Thorndike की theory, childhood and growing up की थर्ड यूनिट है ये। देखिए, पहले मैं सिर्फ आपको थ्योरी थ्योरी करा देती हूँ, फिर जो मेन टॉपिक बचते हैं वो हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। इसलिए मैं पहले थ्योरी कंप्लीट करा रही हूँ। फर्स्ट यूनिट की हो चुकी है, सेकंड यूनिट की हो चुकी है, अब हम कर रहे हैं थर्ड यूनिट में जो थ्योरी है Thorndike की। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे पैवलोव की, स्किनर की एंड टोलमैन की, ठीक है। ये जो मेन मेन थ्योरी है वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो आपके टॉपिक बचते हैं हम चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप के वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ये जो थ्योरी है Thorndike की, इसे कहा जाता है प्रयास और भूल का सिद्धांत, trial and error theory. और इसको trial and error theory क्यों कहा जाता है ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है। तो ये जो थ्योरी दी थी ये दी थी Thorndike ने। इसका इंट्रोडक्शन क्या है, आपको जैसे एग्जाम लिखना है ना, आंसर जो आपको देना है क्वेश्चंस का बीएड में, उसी के अकॉर्डिंग मैं इसका आंसर दे रही हूँ, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में आप लिखोगे कि इस सिद्धांत के प्रतिपादन Thorndike हैं, जिन्होंने अठारह सौ अट्ठानवे में अपना सिद्धांत दिया था। Thorndike अमेरिकन मनोवैज्ञानिक हैं और जिन्होंने पशुओं पर अपना सिद्धांत दिया था। इनका मानना है कि जानवरों और मनुष्यों में भूल और प्रयासों से सीखना यह एक प्रक्रिया काफ़ी हद तक निर्भर करती है एक दूसरे पर, ठीक है। इनकी थ्योरी को अनेक नामों से भी जाना जाता है। ये जो थ्योरी दी है ना Thorndike ने, trial and error theory, ये इसका एक नाम है, लेकिन सिर्फ एक ही नाम इसका नहीं है, और भी नामों से इसको जाना जाता है। कौन कौन से नाम है वो देखते हैं। Thorndike का संबंधवाद सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, सीखने का सिद्धांत, सहसंबंधवाद का सिद्धांत। Thorndike का मानना है, ये हो गया आपके। Thorndike का मानना है कि अधिगम की प्रक्रिया में शारीरिक और मानसिक क्रियाओं का किसी न किसी मात्रा में संबंध होता है, ठीक है। तो आपके एग्जाम में अगर trial and error theory नाम ना आकर कोई अन्य नाम आता है, जैसे अभी जो ये जो मैंने सिनोनियम बताई है, अगर ये नाम आते हैं तो आपको इनके नामों का पता होना चाहिए। हो सकता है आपको पजल करने के लिए इस तरह के नाम वो दे दे, लेकिन पूछ क्या रहा है, सिर्फ Thorndike की थ्योरी ही पूछ रहा है। Thorndike ने क्या किया है, एक्सपेरिमेंट किस पर किए हैं, क्या Thorndike बताना चाहता है, क्या सीखा है, तो सब कुछ इन्होंने क्या Thorndike के बारे में ही पूछ रहे हैं। तो सिनोनिम इस तरह से भी आपसे क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं, अलग कोई भी नाम आपसे देकर, ठीक है। तो नाम ज़रूर आपको पता होने चाहिए इसके, ठीक है। उसके बाद जो डेफिनेशन है, अब थ्योरी किसकी है, Thorndike की। तो Thorndike ने इन्होंने अपनी डेफिनेशन दी है और Thorndike ने क्या कहा है, ठीक है। आप देखते हैं डेफिनेशन किसकी है, Thorndike का सिद्धांत है तो डेफिनेशन भी Thorndike की ही होगी। तो Thorndike के अनुसार सीखना संबंध स्थापित करना है और जो संबंध है स्थापित करने का कार्य कौन करता है, दिमाग करता है, मस्तिष्क करता है। उनके अनुसार मनुष्य और पशु प्रयास और भूल द्वारा बहुत कुछ सीख लेते हैं। प्रयास जैसे जैसे बढ़ता जाता है वैसे वैसे जो गलतियाँ हैं, जो भूल है, वो भी कम होती जाती हैं और मनुष्य अपनी भूलों से ही सीखता रहता है। Thorndike का ये मानना है कि जो जानवर प्रयास करते हैं और अपनी गलतियाँ करते हैं और गलतियों से सीखते हैं, उसी तरह मनुष्य भी गलतियाँ करता है, एफर्ट करता है और अपना लक्ष्य जो है वो बनाता है कि मैंने क्या लक्ष्य है, मेरा क्या लक्ष्य है, मुझे कहाँ तक पहुँचना है। फिर प्रयास करता है और गलतियाँ करता है और गलतियाँ, गलतियों से सीखता है। और एक टाइम ऐसा आता है कि जो भी गलतियाँ मनुष्य करता है, वो जो गलतियों का गलतियाँ होती हैं वो कम हो जाती हैं और जो गलतियों में लगने वाला जो समय है वो भी ख़त्म हो जाता है। ठीक है, उसके बाद हम, हमें जो एग्ज़ाम में लिखना है वो है एक्सपेरिमेंट, कि Thorndike ने एक्सपेरिमेंट किस पर किया था। आप किसी भी एग्ज़ाम में अगर कोई थ्योरी आती है इस तरह की जो एक्सपेरिमेंट के ऊपर है, बेस्ड है, तो आपको एक्सपेरिमेंट ज़रूर लिखना है उस थ्योरी का। ठीक है, तो एक्सपेरिमेंट क्या है Thorndike का? तो क्या किया Thorndike ने, एक भूखी बिल्ली ली, उसको एक बॉक्स के अंदर बंद कर दिया। बॉक्स ऐसा था कि अंदर से ही वो खुलता था, एक बटन ऐसा था उसको प्रेस करते थे तब उसका दरवाज़ा खुलता था, वो थोड़ा सा हिडन था। ठीक है, और उसको बंद कर दिया बिल्ली को अंदर, और जो बॉक्स था उसके बाहर एक मछली का टुकड़ा रख दिया। वो ये देखना चाहता था कि बिल्ली बाहर आने के लिए कितना एफर्ट करती है, कितनी प्रयास करती है और कौन-कौन सी वो गलतियाँ करती है और कितना उसको टाइम लगता है। ये मतलब इतना जो भी प्रयास करेगी बाहर आने के लिए उसमें उसको कितना टाइम लगेगा, और जो बाहर रखा हुआ है खाना उसके लिए जो उसका एक लक्ष्य है, मेन उद्देश्य है बाहर आकर उस मछली के टुकड़े को खाना, उसको उस उद्देश्य तक पहुँचने में उसको कितना टाइम लगेगा। ठीक है, ये सब जो Thorndike है वो नोट भी कर रहा था। ठीक है, तो क्या किया, बिल्ली ने जैसे ही उसको देखा बाहर रखे हुए उस जो मछली का टुकड़ा उसने रखा था Thorndike ने, तो बिल्ली ने उसको देखा, उसकी जो भूख है वो कई गुना बढ़ गई। एक तो बिल्ली भूखी है, उसके उसके बाद उसको एक बॉक्स पे बंद कर दिया गया, उसके सामने उसको खाना दिखाया गया है कि ये आपका खाना है। तो बिल्ली एफर्ट तो करेगी, प्रयास तो करेगी बाहर निकलने के लिए। अब कोई इंसान को ही इस तरह से कोई रोक दे तो इंसान तो बोलेगा, कुछ तो कुछ ना करेगा, कुछ तो बोलेगा। लेकिन बेचारी बिल्ली बोल भी नहीं सकती, ये भी नहीं बोल सकती कि मुझे बाहर निकाल दो, मुझे क्यों कैद किया। तो बिल्ली ने क्या किया, अपने बहुत सारे प्रयास किए, इधर उधर भागी, अपने पंजों से उस पिंजरे को खोलने की कोशिश की। जितना बिल्ली से एफर्ट हुआ, जितना बिल्ली ने प्रयास करना चाहा, उतना बिल्ली ने प्रयास किया और पिंजरे से बाहर आने की उसने कोशिश की। तो बहुत बार, बहुत देर के बाद ऐसा हुआ जो कि बिल्ली घूम रही है ऊपर नीचे, पता नहीं कहाँ कहाँ अपने हाथ पैर मार रही है। उसके बाद क्या हुआ कि बिल्ली का पैर उस बटन पर पड़ गया जहाँ से जो पिंजरे का जो दरवाज़ा वो खुलता है। तो दरवाज़ा खुल गया, बिल्ली बाहर आ गई। उसने जो मछली का टुकड़ा वो खा लिया, ठीक है। उसके बाद Thorndike ने क्या किया, फिर से बिल्ली को उठाया और दोबारा पिंजरे के अंदर डाल दिया। अब बिल्ली फिर से ऐसा ही कर रही है और Thorndike ने फिर से बाहर एक मांस का टुकड़ा या फिर एक मछली का टुकड़ा रख दिया। बिल्ली फिर से देख रही है और बिल्ली फिर से प्रयास कर रही है उस मछली के टुकड़े को पाने के लिए, फिर से वही काम कर रही है। तो ऐसे करते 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 बार बार में उसका जो पैर है बटन पर गिर गया, बटन पर पड़ता है क्योंकि वो एफर्ट कर रही है, भाग दौड़ कर रही है, तो दरवाज़ा खुलता है, वो बाहर आती है, मछली का टुकड़ा खा लेती है। तो Thorndike क्या है, उसको बार बार यही करता गया, उसको बिल्ली बाहर आती है, उसको दोबारा पिंजरे में अंदर डाल रहा है, बिल्ली प्रयास कर रही है। एक टाइम ऐसा आया बिल्ली को ये पता चल गया कि दरवाज़ा खुलता कहाँ से है। उसको इतना, उसके दिमाग ने ये काम किया कि दरवाज़ा तो खुलता है लेकिन खुलता कहाँ से, उसको ये पता चल गया। वो जो बटन है उस पर उसकी नज़र पड़ गई, उसको पता चल गया कि इस बटन को दबाते ही दरवाज़ा खुल जाता है। तो जब Thorndike ने दोबारा बिल्ली को अंदर डाला, बिल्ली ने बटन पर प्रेस किया और दरवाज़ा खुल गया। दोबारा Thorndike ने क्या किया, दोबारा बिल्ली को अंदर डाला और दोबारा बिल्ली ने पैर डाला बटन पर और दरवाज़ा खुल गया। तब Thorndike को जो नोट कर रहा था उसने टाइम नोट किया, कितना बिल्ली ने प्रयास किया, कौन कौन सी उसने गलतियाँ की। पहले गलतियाँ कर रही थी, भाग दौड़ बिल्ली कर रही थी, पता नहीं क्या क्या पंजों से दांतों से उछल कूद कर रही थी, लेकिन लास्ट टाइम एक ऐसा आया बिल्ली ने ना कोई भाग दौड़ की ना कुछ एफर्ट किया, सीधा बटन प्रेस किया और बाहर आ गई, ठीक है। तो Thorndike ने ये नोट किया कि जो हम करते हैं, जो भी हमारा जो लक्ष्य होता है, हम उसको पाने के लिए प्रयास करते हैं, कुछ गलतियां भी करते हैं, उन गलतियों से सीखते भी हैं, और जैसे जैसे हम प्रयास करते जाते हैं हमारी गलतियां भी कम होती जाती हैं, और एक टाइम ऐसा आता है जब हम हमारी जो गलतियां वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं और सिर्फ हम उसी पर अपना जो प्रयास है उसी पर करते हैं जो हमारा लक्ष्य होता है और हम लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंट किया था बिल्ली पर, और ये जो एक्सपेरिमेंट था ये दस दिनों तक लगातार Thorndike ने किया था। बताओ, Thorndike के पास और कोई काम नहीं था, दस दिनों तक बिल्ली को अंदर बॉक्स में डाला और बिल्ली से वही काम करवाता रहा, ठीक है। तो दस दिनों तक ऐसा ही करता रहा बेचारे बिल्ली के साथ, ठीक है। तो ये हो गया, बिल्ली तो हो गई आज़ाद। उसके बाद Thorndike ने अपनी थ्योरी में क्या-क्या बताया कि बिल्ली ने क्या-क्या प्रयास किए और जो आदमी है, जो व्यक्ति है, वो भी अपनी लाइफ में कैसे कैसे प्रयास करता है, कैसे कैसे सीखता है, इसके साथ ह्यूमन बींग्स को भी जोड़ दिया इन्होंने, ठीक है। तो अब देखते हैं जो Thorndike ने बताया है, जो अपनी थ्योरी दी है, उसके एलिमेंट कौन-कौन से, तत्व कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो प्रयास और भूल द्वारा सीखने के तत्व, element of trial error learning, ठीक है। तो कौन-कौन से हैं? फर्स्ट है लक्ष्य। लक्ष्य अगर मनुष्य रखता है कि मुझे यहाँ तक पहुँचना है, तो उसको लक्ष्य को पूरा करने के लिए मनुष्य किन किन रास्तों से होकर गुजरता है और क्या-क्या उसको करना पड़ता है, कौन-कौन से प्रयास करता है, कौन-कौन सी जो गलतियाँ हैं वो करता है और गलतियों से सीखता है और तब जाकर अपने जो प्रयास है, गोल है, जो उद्देश्य है उस तक पहुँचता है। तो बिल्ली के लिए लक्ष्य क्या था? बाहर निकलकर उस मछली के टुकड़े को खाना ही बिल्ली का लक्ष्य था और वहाँ तक पहुँचने के लिए बिल्ली ने कौन-कौन से प्रयास किए थे, कौन-कौन सी गलतियाँ की थी और किन गलतियों से बिल्ली ने सीखा है, ये बताने चाहते हैं थॉर्नडाइक और ये फर्स्ट इसका एलिमेंट है, ठीक है। उसके बाद है बाधाएं, बैरियर्स क्या-क्या होंगे। अब जब हम कोई लक्ष्य हम रखते हैं, कोई उद्देश्य हम लेकर चलते हैं, ऐसा नहीं है कि हमने उद्देश्य रख दिया और उसको हम प्राप्त करने के लिए चल पड़े और बीच में कोई बाधा ना आए, कोई रुकावट ना आए, ऐसा तो कुछ नहीं होता। तो बीच में बाधाएं भी आएंगी, रुकावट भी आएंगी। जैसे बिल्ली के लिए बाधा क्या थी? पिंजरे से बाहर निकलना, क्योंकि दरवाज़ा नहीं खुल रहा था। तो हमारे सामने भी बहुत सारी बाधाएं ऐसी होती हैं जो हम उनको पार करने के लिए बहुत सारे एफर्ट करते हैं, ठीक है। तो बाधाएं जो हैं उनको हम रिमूव करेंगे, प्रयास करेंगे, गलतियां करेंगे और गलतियों से ही हम सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद है अनगिनत प्रयास, मल्टीपल ट्रायल। मनुष्य बाधाओं को दूर करने के लिए अनेक क्रियाएं करेगा, हाथ पैर मारेगा, अलग-अलग प्रयास करेगा और इन्हीं सभी क्रियाओं में से कुछ क्रियाएं चयनित करेगा जिनमें से उसको कम समय लगेगा। अब आ, किसी मनुष्य ने कुछ उद्देश्य रख लिया, कुछ लक्ष्य रख लिया, जैसे आपका लक्ष्य, किसी का लक्ष्य हो सकता है अभी हमने सी टेट पास करना है, तो अलग-अलग बुक से रीड करेगा, इंटरनेट से सिलेक्ट करेगा और उसके बाद ये देखेगा कि मैंने क्या-क्या कहाँ से कहाँ से सिलेक्ट किया है। फिर वो ये देखेगा कि मैंने सबसे कम टाइम में मैंने कहाँ से सीखा है, कम टाइम में मुझे कहाँ से सिलेबस जो मटेरियल है वो मुझे प्रोवाइड हो रहा है। तो जो एक्स्ट्रा जो उसने गलतियाँ की हैं, जो एक्स्ट्रा उसने छानबीन की है, उसको छोड़ देगा और सिर्फ उन्हीं पर फोकस करेगा जो उसके काम की चीज़ें हैं, जो सिलेक्टेड चीज़ें हैं, सिर्फ उन्हीं पर वो ध्यान केंद्रित करेगा। और जो उसका टाइम है वो भी बचेगा, क्योंकि जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसकी वो तो रिमूव हो जाएंगी और फोकस उसका सिर्फ उन्हीं चीज़ों पर होगा जिससे उसके लक्ष्य की प्राप्ति हो सकती है, ठीक है। उसके बाद है अभिप्रेरणा, मोटिवेशन। सीखने के लिए अभिप्रेरणा बहुत सहायक होती है। व्यक्ति का लक्ष्य उसे आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। जो भी उसने प्रयास किए हैं जिसमें उसको सफलता प्राप्त हुई है, उससे उसको प्रेरणा मिलती है और आगे बढ़ आगे ही बढ़ेगा। जैसे बिल्ली के लिए बाहर रखी गई मछली को खाने के लिए किया गया प्रयास उसको प्रेरित करता है। जब बिल्ली एक दो बार बाहर आई थी तो उसको पता था कि हाँ मैं बाहर जा सकती हूँ, उसको मोटिवेशन मिला था। अगर थॉर्नडाइक उसको बार बार बिल्ली को बॉक्स के अंदर डाल रहा था तो उसको पता था मैं प्रयास करूँगी, मैं अगर कुछ तरीके अपनाऊंगी बाहर निकलने के लिए, कुछ हाथ पैर मारूंगी तो मैं बाहर आ सकती हूँ, क्योंकि उसको मोटिवेशन मिल रहा था। वो एक बार बाहर आ चुकी थी और अपने खाने को प्राप्त कर चुकी थी, तो इसलिए उसको मोटिवेशन मिला। अगर सकारात्मक जब हम काम करते हैं और हमें उस काम में सफलता मिलती है, वो वो होता है हमारे लिए मोटिवेशन, ठीक है। जब हम काम करेंगे और हमें कुछ सफलता हासिल हो जाएगी तो हमें मोटिवेशन भी मिलेगा उस चीज़ से, ठीक है।
उसके बाद है सफलता। मोटिवेशन हमें मिल गया, हमने लक्ष्य रखा था, लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए हमारे बीच में बाधाएं आई, हमने अलग-अलग प्रयास किए और प्रयासों से हमने सीखा और जो भी एक्स्ट्रा प्रयास हम कर रहे थे, जो गलतियां कर रहे थे उनको हमने छोड़ दिया, साइड में रखा और जो मेन मेन पॉइंट थे उनको हम लेकर चले और जिससे हमारी जो गलतियां हैं वो कम हुई, समय हमें हमारा कम लगा, उससे हमें मोटिवेशन मिला और मोटिवेशन मिलने के बाद हमारा जो काम है, जो हमारा लक्ष्य है वो हमारा कंप्लीट हो गया। आप या ये भी ले सकते हो जो बिल्ली ने एफर्ट किए थे, जो बिल्ली ने प्रयास किए थे, ये यहाँ पर बिल्कुल कारगर साबित होगा। ये इसके एलिमेंट है बिल्ली के बॉक्स में डालने के डालने के समय से और बिल्ली के बाहर आने तक के जितने भी एफर्ट बिल्ली ने किए हैं वो सब यहाँ पर एलिमेंट इसके साथ बिल्कुल फिट बैठते हैं। ठीक है, तो एलिमेंट हमारे हो गए। यहाँ तक आपको समझ आ गया Thorndike ने क्या बताया है और उसके एक्सपेरिमेंट क्या है और उसके एलिमेंट क्या हैं, ये सब। ठीक है, अब हम बात करेंगे Thorndike के लॉज के बारे में। यहाँ से हमेशा क्वेश्चन आता है, सीटेट में भी क्वेश्चंस आते हैं, एचटेट में भी क्वेश्चंस आते हैं और आपके जितने भी टीचिंग्स एग्ज़ाम आप दोगे वहाँ पर भी Thorndike के जो क्वेश्चंस हैं यहाँ से बनते हैं और आपके बीएड में तो ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन ज़रूर आता है। ठीक है, तो लॉज कौन-कौन से हैं इसके? Thorndike ने दो नियम बताए हैं, एक तो बताया है मुख्य नियम, अधिगम के मुख्य नियम मेन लॉज, और दूसरा बताया है अधिगम के गौण नियम जो सेकेंडरी में आते हैं। अब Thorndike ने ये दो में क्यों डिवाइड किए हैं, तो नियम Thorndike ने ही दिए हैं, तो इन्होंने अलग-अलग क्यों बताए? एक को बता दिया इन्होंने मेन प्राइमरी, दूसरे को इन्होंने बता दिया सेकेंडरी। ठीक है, तो प्राइमरी में इन्होंने तीन तरह के नियम बताए हैं। फर्स्ट है तत्परता का नियम, सेकंड है अभ्यास का नियम, थर्ड है प्रभाव का नियम। ये इन्होंने रखा है प्राइमरी में। सेकेंडरी में इन्होंने रखा है बहुविध का अनु बहुविध अनुक्रिया का नियम, सेकंड है मनोदशा का नियम, थर्ड है आंशिक क्रिया का नियम, फोर्थ है सादृश्यता का नियम एंड फिफ्थ है सहचार्य परिवर्तन का नियम। अब बात फिर से वही आ जाती कि इन्होंने अलग-अलग क्यों रखे। देखिए Thorndike का ये मानना था, ये जो थ्री हैं, जो मेन नियम इन्होंने बताए हैं, मेन लॉज इन्होंने बताए हैं, इनका मानना है कि सबसे ज़्यादा प्रभावित यही होते हैं जब हम कोई काम करते हैं, जब हम कोई प्रयास करते हैं, जो गलतियां करते हैं उनसे सीखते हैं। तो मेन ये तीन हैं, ये हमारे आएंगे सेकेंडरी, ये थोड़े से कम इफेक्टिव हैं, इसलिए इन्होंने दो, दो तरीके में इन्होंने बांट दिया, दो पार्ट्स में इन्होंने इसको बांट दिया है। ठीक है, आपको इसी तरह से याद करने पड़ेंगे। प्राइमरी में आएंगे तीन, सेकेंडरी में आएंगे पाँच, टोटल हो गए आपके आठ। ठीक है, अब करेंगे इनको डिटेल में।
फर्स्ट है प्राइमरी लॉज कौन कौन से होंगे। फर्स्ट है तत्परता का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस। यहाँ इस वर्ड से सीखेंगे तत्पर। तत्पर क्या होता है, हम किसी काम को करने के लिए कितने तत्पर हैं, कितने रेडी हैं उस काम को करने के लिए। अगर हम किसी काम को करने के लिए रेडी हैं तो हम कुछ सीख सकते हैं, अदरवाइज़ हम दूसरे हमें नहीं बोलेंगे कि आपको ये सीखना है। अगर हम खुद ही नहीं सीखना चाहेंगे तो दूसरे कितने ही प्रयास कर ले, हम कुछ भी नहीं सीख सकते। अब किसी बच्चे को स्कूल में भेजा जाता है और जब तक बच्चा स्वयं नहीं कुछ सीखने के लिए रेडी होगा, उसको कितना ही कुछ करा लो क्लास में, कितने ही तरीके से करा लो, कितनी विधियाँ तैयार कर लो, कितने मेथड यूज़ कर लो, जब तक बच्चा खुद सीखने के लिए तैयार नहीं होगा तब तक जो भी सिखाया गया है कुछ भी कारगर साबित नहीं होगा। तो पहले Thorndike बोलते हैं कि किसी भी व्यक्ति को सीखने के लिए खुद से तैयार होना पड़ेगा, उसको रेडी होना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बताया है अभ्यास का नियम। अभ्यास मतलब एक्सरसाइज। जब तक हम, हम हमने कुछ सीख लिया, जब तक हम उस चीज़ की एक्सरसाइज नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तब तक वो चीज़ काम नहीं आएगी। अब एक चीज़ हमने सीख ली, हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो हम दूसरे दिन उस चीज़ को भूल जाएंगे। अब कोई मैथ का सम है, क्लास में टीचर ने करा दिया, जब तक हम घर पर आकर उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे अगले दिन वो साफ हो जाएगा। तो प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक्सरसाइज, अभ्यास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो Thorndike के अनुसार जिस कार्य को व्यक्ति बार बार करते चले जाते हैं उससे व्यक्ति सफलतापूर्वक सीख जाते हैं। यदि व्यक्ति सीखे हुए कार्य का अभ्यास नहीं करेगा तो उसे भूल जाएगा। तो अभ्यास को भी इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक है उपयोग का नियम, दूसरा है अनुप्रयोग का नियम। उपयोग का नियम यही कहता है अगर कोई व्यक्ति है वो प्रयास करता है, एक्सरसाइज करता है, अभ्यास करता है उस चीज़ को, तो वो चीज़ जो है उसके दिमाग में लंबे समय तक रहती है, उस चीज़ को वो भूलता नहीं है। अगर उस उसी काम को बीच में व्यक्ति छोड़ देता है, अब हम पढ़ाई से ही लगा लीजिए, अगर हम पढ़ाई कर रहे हैं, कंटिन्यू पढ़ाई कर रहे हैं, तो हम उसके टच में रहेंगे, हमारे माइंड में वो चीज़ फिक्स रहेगी, हम उनको हमारे जो दिमाग में जो बातें हैं, जो एक्सरसाइज हम कर रहे हैं, जो प्रैक्टिस हम कर रहे हैं, उनसे हम बहुत कुछ सीख जाएंगे और भूलेंगे नहीं उस चीज़ को। अगर हम बीच में छोड़ दें, दो दिन हमने बुक उठा ली, तीसरे दिन हमने बुक छोड़ दी और एक हफ्ते के बाद हम उठा रहे हैं, तो हमें उससे ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा, उससे ज़्यादा प्रयास हमें करना पड़ेगा उस चीज़ को दोबारा सीखने के लिए जो चीज़ हमने पहले से ही सीखी हुई है, ठीक है। तो हमें जो भी चीज़ सीखी जाती है उसको हमें अभ्यास उसका ज़रूर करना चाहिए। अगर कोई खिलाड़ी है, गेम खेलता है, अगर वो उस चीज़ की, उस गेम की प्रैक्टिस नहीं करेगा ग्राउंड में जाकर, तब तक उस चीज़ में वो निपुण नहीं होगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़रूरी है, एक्सरसाइज ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बताया है थर्ड, प्रभाव का नियम।
जब किसी कार्य के बाद कोई अनुक्रिया प्रदर्शित होती है, किसी कार्य को की समाप्ति पर व्यक्ति प्रसन्न होता है या दुखी होता है, व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब कोई व्यक्ति है, किसी ने किसी काम को किया है, उसने एफर्ट किया है, प्रयास किया है, गलती की है और उसे उनसे सीखा है, उससे उसके व्यक्ति के व्यक्तित्व पर क्या प्रभाव पड़ा है, ये बताता है Thorndike का थर्ड लॉ। ठीक है, तो इस बात को हम ऐसे मान लेते हैं कि कोई बच्चा है जो क्लास में, एक तो बच्चा इंटेलिजेंट है और एक बच्चा थोड़े से कम मार्क्स लेकर आता है। तो जो बच्चा इंटेलिजेंट है उसको उसके डैडी ने उसको दिलाई है, मोबाइल दिला दिया, बाइक दिला दी, टेंथ ट्वेल्थ में बच्चा है, अच्छे मार्क्स से पास हो गया, तो उसके पेरेंट्स ने उसको उसकी मनपसंद चीज़ें उनके पेरेंट्स ने उनको दिला दी। तो क्या प्रभाव पड़ा बच्चे पर? वो ये सोचेगा कि मैंने एग्ज़ाम में पास आने पर, मेरे एग्ज़ाम में इतने अच्छे मार्क्स आने पर मेरे पेरेंट्स ने मुझे इतना अच्छा गिफ्ट दे दिया, तो सोचो आगे अगर मैं और भी अच्छे मार्क्स अगर लेकर आऊँगा तो मुझे, मैं जो कहूँगा वो मुझे दिलाया जाएगा। और एक जो दूसरा बच्चा है उसको पेरेंट्स के द्वारा पीटा जाता है, तो बच्चे पर क्या प्रभाव पड़ा? नेगेटिव प्रभाव पड़ा, है ना। तो क्या प्रभाव पड़ता है व्यक्ति के कार्य का, व्यक्ति के व्यक्तित्व पर, ये बताता है Thorndike का लॉ, जिसको कहा जाता है प्रभाव का नियम। ठीक है, क्या प्रभाव पड़ता है व्यक्ति के कार्य का व्यक्ति पर। ठीक है, उसके बाद है Thorndike के गौण नियम। ये सेकेंडरी लॉज हैं, फर्स्ट जो प्राइमरी हैं वो हमने देख लिए, तीन हैं। उसके बाद हम देखेंगे सेकेंडरी लॉज Thorndike के। तो Thorndike के जो गौण नियम हैं उसके, उसका फर्स्ट है बहुप्रतिक्रिया का नियम। बहुप्रतिक्रिया का मतलब क्या है? बहुत सारे कार्य कर, करते करते जब हम काम में निपुण हो जाते हैं उसको कहा जाता है बहुप्रतिक्रिया का नियम। अब कोई काम है, जो छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों ने जब खाना स्टार्ट किया है या फिर कोई भी एक्टिविटीज़ करनी स्टार्ट की है, तो स्टार्टिंग में तो वो निपुण नहीं थे उस काम में करने के लिए। अब कोई बच्चा है स्टार्टिंग में खाना स्टार्ट करता है, चम्मच उसको स्टार्टिंग में तो चम्मच पकड़नी नहीं आती, लेकिन जैसे तैसे करके वो प्रैक्टिस करता है, उस चम्मच को पकड़ता है, फिर खाना खाता है, खाना गिराता भी है, लेकिन एक टाइम ऐसा आता है फिर बिना गिराए वो बच्चा खाना खा लेता है। ठीक है, बच्चा टाई बांधना ही स्टार्ट करता है, तो स्टार्टिंग में उसको बहुत ज़्यादा गलतियाँ वो करता है, टाई अच्छे से उसको बांधनी नहीं आती है, लेकिन प्रयास करते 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 बच्चा एक दिन ऐसा आता है कि बिना किसी गलती को किए, बिना किसी प्रयास को किए, बिना किसी टाइम को ज़्यादा लगाए बच्चा क्या है अपनी जो टाई है वो बांध लेता है। तो बहुत सारी जो क्रियाएं हैं वो करते करते बच्चा क्या है वो बच्चे को एक्सपीरियंस हो गया है उस चीज़ का। ठीक है, तो ये था फर्स्ट बहु प्रतिक्रिया का नियम। उसके बाद है मनोदशा का नियम।
तो सेकंड हम देखेंगे मनोदशा का नियम। अधिगम के लिए सकारात्मक मनोदशा का होना आवश्यक है। अध्यापक छात्रों को अनेक तरह के सिखाने के प्रयास करते हैं, परंतु जब तक विद्यार्थी स्वयं सीखने के लिए तैयार नहीं होगा, मनोदशा अधिगम नहीं होगा। मतलब जब तक विद्यार्थी खुद नहीं सीखना चाहेगा, एक टीचर कितना भी कोशिश कर ले उस चीज़ को नहीं सिखा सकता, ठीक है। तो बच्चे का ऐसा बोला जाता है ना कि बच्चे को मेंटली प्रेजेंट होना ज़रूरी है क्लास में। अगर कोई बच्चा मेंटली प्रेजेंट नहीं है, सिर्फ फिजिकली बैठा लेकिन मेंटली नहीं है, तो एक टीचर बता देता है कि तुम्हारा दिमाग कहाँ है, ध्यान कहाँ है तुम्हारा, फिजिकली तो बैठे हुए क्लास में लेकिन मेंटली कहाँ पर गए हुए हो। अगर पूरा ध्यान बच्चे का क्लास में नहीं होगा तब तक हम उसको नहीं सिखा पाएंगे, ठीक है। तो ये था मनोदशा का सिद्धांत। उसके बाद है आंशिक तत्व का नियम, थर्ड आएगा आंशिक तत्व का नियम। आंशिक का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा, पार्ट में करके सिखाना, ठीक है। तो Thorndike ये कहते हैं कि हमें पूरा नहीं एकदम से सीखना है, हमें टुकड़ों में सिखाना है बच्चे को। टुकड़ों में जब हम सीखते हैं किसी चीज़ को तो हम उस चीज़ को जल्दी सीखते हैं। अब कोई आप एक चैप्टर लगा लीजिए, आप पूरे चैप्टर को याद नहीं करते बल्कि उसको टुकड़ों में तोड़ लेते हो। जो भी आप फर्स्ट करते हो, जैसे मीनिंग कर लिया, डेफिनेशन कर ली, उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक्स आप कर रहे हो, उसके बाद आप टाइप्स वगैरह जो भी उसको पार्ट में आप सिखाओगे, और फिर जब आप लास्ट में उसको पूरा देखोगे तो आपको ये पता चलेगा कि हाँ मैंने ये सीखा हुआ है और आपको कंप्लीट सीखने में आसानी हुई, ठीक है। तो जो भी टुकड़ों में सीखा जाता है, जो पार्ट में सीखा जाता है, वो हमारे लिए सीखना आसान होता है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ है सादृश्यता का नियम। इसको, इस नियम को आत्मीकरण या समानता का नियम भी कहा जाता है। यह नियम पूर्व अनुभवों पर आधारित होता है। जब व्यक्ति के सामने नई समस्या या परिस्थिति आती है तो उससे मिलती जुलती समस्या को याद करता है और नए ज्ञान को अपने पुराने स्थायी, अपने पुराने ज्ञान का स्थायी अंग बना लेता है। अब कोई बच्चा है, उसके सामने कोई प्रॉब्लम आई हुई है और उसने उस प्रॉब्लम को फेस किया हुआ है पहले, उससे मिलती जुलती कोई प्रॉब्लम आ गई है, तो क्या करेगा बच्चे को, बच्चा उस चीज़ को याद करेगा कि हाँ पहले इस तरह की प्रॉब्लम मैंने फेस की हुई है और ये जो प्रॉब्लम मैंने पहले सोल्व आउट की थी उसी से मिलती जुलती है और मैं इसको सोल्व आउट इस तरह से कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट है वो है सहचार्य परिवर्तन का नियम, ठीक है। इसमें व्यक्ति कभी पहले जो व्यक्ति ने काम किया हुआ है, जो क्रिया व्यक्ति ने पहले की हुई है और सेम एक्टिविटी उसके सामने अब आ गई है, तो क्या है, दोनों जो एक्टिविटीज़ हैं, जो दोनों क्रियाएं हैं, दोनों सेम है, लेकिन यहाँ पर एक थोड़ा सा चेंज है कि जो पहले वाली एक्टिविटीज़ थी, जो पहले वाली जो समस्या थी, उससे उसने सीखा था कि जो समस्या पहले आई थी उसी समस्या से मिलती जुलती है, मैंने इसको सोल्व आउट कर लिया। यहाँ पर क्या है, जो बच्चे ने पहले किया हुआ है, जो भी व्यक्ति ने पहले काम किया हुआ है, उसी से मिलता जुलता काम जब उसको उसके सामने आता है तब उसको रिमूव करता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, बिल्कुल सेम होगा, उसकी डुप्लीकेट होगी और जो काम उसने किया हुआ है सिर्फ वहाँ पर जो स्थान है उसका परिवर्तन हो जाएगा। जो उसने पहले किया था किसी जगह पर वो अलग है और ये जो अब वाली जो नई स्थिति है ये अलग है, ठीक है। सिर्फ जगह की परिवर्तन होगी, परिस्थिति में परिवर्तन होगा। कोई काम है जो स्टूडेंट ने किसी लैब में किया है, ठीक है, कोई साइंस का स्टूडेंट लगा लीजिए, उसने एक्सपेरिमेंट किया है और उसी एक्सपेरिमेंट को वो घर पर कर रहा है, तो क्या है, सिचुएशन अलग है, काम तो सेम है, जो एक्सपेरिमेंट उसने किया है लैब में वो काम भी वही है और जो घर पर कर रहा है वो काम भी वही है, लेकिन क्या है, परिस्थितियाँ अलग है, वो स्कूल था ये घर है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे प्रयास और त्रुटि के सिद्धांत के शिक्षा में क्या-क्या प्रयोग हैं, एजुकेशनल इम्प्लीकेशन क्या-क्या होंगे Thorndike की थ्योरी के, ये आपसे पूछे जाते हैं। आपसे Thorndike के एजुकेशनल इम्प्लीकेशन ज़रूर पूछे जाते हैं, अगर ना पूछे जाएं तो आपको ज़रूर लिख कर आना है। एजुकेशनल इम्प्लीकेशन किसी भी थ्योरी के आपको ड्रॉप नहीं करने, छोड़ने नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो जो एजुकेशनल इम्प्लीकेशन क्या है Thorndike की थ्योरी के वो देखते हैं। फर्स्ट, छोटे बच्चों में आदतों, दृष्टिकोण और रुचियों के विकास में यह सहायक है। यहाँ पर एक बात और बता दूं, जो Thorndike की थ्योरी है सबसे ज़्यादा जो कारगर साबित होती है वो छोटे बच्चों पर, बड़े बच्चों पर इतनी, बड़े व्यक्तियों पर इतनी कारगर साबित नहीं होती जितनी छोटे बच्चों पर ये कारगर होती है, ठीक है। इन्फेंसी स्टेज में काफ़ी हेल्प मिलती है इनकी थ्योरी से, ठीक है। तो जो छोटे बच्चों की जो आदतें हैं, उनकी जो रुचियां हैं, उनको डेवलप करने में ये थ्योरी क्या है, हेल्प करती है, क्योंकि इससे क्या है, trial and error theory है। अभ्यास जो व्यक्ति करेगा, अभ्यास जो बच्चा करेगा, उससे उसकी जो हैबिट है वो फिक्स हो जाएगी। अब कोई बच्चा है जिसमें गलत आदत उसको पड़ गई है, जैसे छोटा बच्चा लगा लीजिए, वो टॉफ़ी बहुत खाता है, उसको टॉफ़ी की जगह पर हम कुछ और देते हैं जो मीठी लगती है उसको, तो क्या है, टॉफ़ी की जगह पर वो दूसरी चीज़ खाने लग जाता है। तो जो गलत आदत थी जो मीठा खाने की, जो टॉफ़ीज़ खाने की, तो उसकी जगह पर उसने दूसरी चीज़ ले ली और वो दूसरी चीज़ उसकी आदत बन गई, जो कि उसके दांतों के लिए भी बुरी नहीं है, उसकी सेहत के लिए भी बुरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद है सेकंड, मत मंदबुद्धि बच्चों का अधिगम प्रयास व त्रुटि द्वारा किया जा सकता है। मतलब जो थोड़े से मंदबुद्धि वाले बच्चे जिनका आईक्यू कम है, अगर उनको हम प्रयास कराए जाए किसी भी काम को कराने के लिए, तो वो उस प्रयास को करते करते, उस काम का अभ्यास करते करते उस चीज़ को सीख जाएंगे और एक टाइम ऐसा आएगा कि उनको जल्द ही उस काम में वो महारत हासिल हासिल कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद है ये जो Thorndike की थ्योरी है, trial and error theory, गणित, नृत्य, संगीत आदि में यह सिद्धांत महत्वपूर्ण है, क्योंकि कोई क्वेश्चंस है, कोई सम है मैथ का, मैथ का जब हम कोई क्वेश्चंस निकालते हैं तो बहुत सारी गलतियां करते हैं, क्योंकि एक बार में कोई क्वेश्चंस नहीं निकलता, बार बार हम प्रयास करते रहते हैं, गलतियां भी करते हैं, और कहीं ना कहीं हमारे माइंड में जब ये आता है कि यहाँ पर इसकी वजह से कोई दिक्कत आ रही है तो हम उस गलती को रिमूव कर लेते हैं और बार बार प्रैक्टिस करते हैं किसकी, मैथ के सम निकालने की और संगीत की या फिर डांस की, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आएगा, इस सिद्धांत के आधार पर समस्या समाधान एवं शिक्षक द्वारा निर्देशन के द्वारा विद्यार्थियों का अधिगम कराया जा सकता है। मतलब कि कोई भी प्रॉब्लम आ रही है उस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व आउट करना है ये हमें पता चल जाएगा, और एक विद्यार्थी का निरीक्षण टीचर को कैसे करना है इसके बारे में भी एक टीचर को पता चल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, यह सिद्धांत समस्या समाधान मतलब प्रॉब्लम सॉल्विंग पर फोकस करता है। प्रॉब्लम सॉल्विंग पर फोकस क्यों करता है? क्योंकि जो Thorndike ने बताया है कि trial and error, गलतियों मतलब प्रयास करेंगे, गलती करेंगे और उन्हीं गलतियों से सीखेंगे, प्रॉब्लम होगी और प्रॉब्लम को हम सोल्व करेंगे अलग-अलग प्रयासों से, ठीक है। उसके बाद है, यह सिद्धांत बच्चों को किसी भी कार्य को सीखने के लिए प्रेरित करता है, उनको मोटिवेशन करता है, उनको मोटिवेट करता है, उनको अभिप्रेरणा कर, उनको अभिप्रेरणा मिलती है किसी भी काम को करने के लिए, ठीक है। क्योंकि जब कोई बच्चा काम करता है, जैसे मान लीजिए कोई घर पर मेहमान आया है, बच्चा क्या है भागकर पानी का गिलास ले आया और उसको मेहमान के द्वारा मोटिवेशन किया गया कि हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छा, तुम बहुत अच्छे बच्चे हो। तो जब दोबारा मेहमान आएगा तो बच्चा भागकर दोबारा गिलास पानी का लेकर आएगा क्योंकि उसको मोटिवेशन मिला है। अगर बच्चा पानी का गिलास लेकर आया और मेहमान ने ध्यान ही नहीं दिया, गिलास पानी पी लिया, तो बच्चा दोबारा गिलास नहीं लेकर आएगा। वो यही सोचेगा अच्छा मैं तो पानी लेकर आया, इतनी मेहनत मैंने की और कुछ भी नहीं बोला, मैं नहीं लेकर आऊँगा दोबारा पानी आपके लिए, ठीक है। तो बच्चों को मोटिवेशन ज़रूर मिलता है, बच्चों को मोटिवेट हमें करना चाहिए। और बच्चों को मोटिवेशन कैसे मिलता है? उनके द्वारा किए गए कार्यों से ही उनको मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। उसके बाद है, इस सिद्धांत के द्वारा बच्चों की चिंतन शक्ति का विकास होता है, जिससे अनेक प्रकार के ज्ञान को प्राप्त करते हैं। अब बच्चे क्या है, प्रयास करेंगे, गलतियां करेंगे, गलतियों से सीखेंगे तो क्या होगा, बच्चों की जो सोचने की जो शक्ति है वो भी इंक्रीज होगी और नए-नए ज्ञान का विकास होगा। नेक्स्ट है, यह सिद्धांत यह सिद्धांत करके सीखने पर बल देता है, मतलब लर्निंग बाय डूइंग पर ये जो सिद्धांत है ये फोकस करता है। लर्निंग बाय डूइंग बिल्कुल होगा, क्योंकि जो हम कर रहे हैं हम अपने आप कर रहे हैं, करके सीख रहे हैं हम, क्योंकि गलतियों से हम कर रहे हैं। तो गलतियां कब करेंगे? जब हम किसी काम को करेंगे। जब तक हम किसी काम को करेंगे नहीं, गलतियां करेंगे नहीं और सीखेंगे कहाँ से, ठीक है। तो लर्निंग बाय डूइंग पर भी फोकस करता है।
उसके बाद है, इस सिद्धांत से धैर्य और परिश्रम के गुणों का विकास होता है। बिल्कुल होता है कि जो काम हम कर रहे हैं उसमें हमें धैर्य भी चाहिए होता है, हम अपनी मेहनत भी लगाते हैं, प्रयास भी करते हैं। अगर हम कोई काम कर रहे हैं और वो बनता नहीं है, बिगड़ रहा है बार बार, तो हम उस चीज़ को छोड़ दें। अगर हमें धैर्य ही नहीं है, हम किसी काम को करने में अपना धैर्य ही नहीं लगाते हैं, अगर हम प्रयास नहीं करते हैं, उस चीज़ को छोड़ दे, तो वो काम होगा कैसे? तो हमें धैर्य भी बनाना पड़ेगा, प्रयास भी करने पड़ेंगे, परिश्रम भी करना पड़ेगा, तभी जाकर हम उस चीज़ को हासिल कर पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, इस सिद्धांत द्वारा बच्चों के उच्चारण में शुद्धता लाई जाती है। अब जो Thorndike का जो सिद्धांत है वो बच्चों पर काम करता है। जैसे बच्चों को स्टार्टिंग में काउंटिंग बुलवाई जाती है तो बच्चे स्टार्टिंग में तो थोड़ी सी गलतियां करेंगे, बोलने में थोड़ी सी गलतियां करेंगे। बच्चों से पाठ पढ़वाया जाता है क्लास में, तो ये नहीं है कि स्टार्टिंग में जब बच्चों को हम बोलते हैं कि पाठ पढ़ो तो बच्चे कोई गलतियाँ नहीं करते। उच्चारण में उनकी गलती होती है, थोड़ी सी जो उच्चारण की जो ताल लय होती है उसमें थोड़ी सी गलती होती है। क्या है कि फोकस नहीं कर पाते अपने वर्ड्स पर, दो दो वर्ड को जोड़कर बच्चे पढ़ते हैं और एक टाइम ऐसा आता है कि बिना जोड़े बिना बिल्कुल उनकी जो स्पीड होती है वो इंक्रीज़ होती चली जाती है। तो किससे हुई? प्रयास से हुई, अभ्यास से हुई है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, यह सिद्धांत ग्रुप डिस्कशन के लिए काफ़ी सहायक है। अब जब हम ग्रुप डिस्कशन कराएंगे क्लास में बच्चों से, ग्रुप में बच्चे सीखेंगे, अगर कोई बच्चा गलती कर रहा है और दूसरा बच्चा उस चीज़ को रिमूव कर दे, उस गलती से अगर बच्चा सीख ले दूसरों की, जो, जो दूसरे बता रहे हैं, ग्रुप डिस्कशन जो हो रहा है, तो एक बच्चा गलती करेगा और दूसरा उससे सीखेगा। तो बहुत सारी जो कमियां होंगी ग्रुप डिस्कशन में, या फिर ग्रुप डिस्कशन कैसे होता है ये भी बच्चा सीखेगा एक ग्रुप में रहकर। स्टार्टिंग में बच्चे को नहीं पता ग्रुप डिस्कशन कैसे होता है, लेकिन अगर उसको किसी ग्रुप में डाल दिया जाए तो उसको पता होगा कि ग्रुप में कैसे फोकस किया जाता है, कैसे आंसर दिए जाते हैं और कैसे ग्रुप डिस्कशन होता है। ठीक है, उसके बाद है इस सिद्धांत, यह सिद्धांत गलत आदतों को छुड़वाने में भी सहायक है। अब कोई बच्चा है, गलतियां करता है या फिर उसको कोई गलत हैबिट लग गई है, तो हम उसको सकारात्मक तरीके से छुड़वा सकते हैं। अगर हम उसको मारपीट करके छुड़वाएंगे, अगर किसी बच्चे का जो ग्रुप है वो थोड़ा सा गलत है, नेगेटिविटी थिंकिंग है, अगर बच्चा उस ग्रुप में बैठने लगा है तो हम उस चीज़ को कैसे रिमूव करें, ये भी हमें इस थ्योरी से पता चलता है कि हम उस बच्चे को जो अच्छी आदतें हैं वो सिखा सकते हैं और बार-बार उस चीज़ को सिखाएंगे तो क्या है, बच्चा पॉजिटिविटी की तरफ भी जाएगा और जो नेगेटिव थिंकिंग है वो बच्चे की रिमूव हो जाएगी। ठीक है, तो ये होगी आपकी Thorndike की थ्योरी। I hope आपको समझ आई होगी। लास्ट में निष्कर्ष ज़रूर लिखना है, कंक्लूजन ज़रूर आपको लिखना है। और ये जो थ्योरी है, ये जो नोट्स है, ये pdf file में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, वहाँ से pdf file आप डाउनलोड कर लेना। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये थ्योरी कैसी लगी, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, कल के लिए हमारा जो नई नेक्स्ट वीडियो होगी, एक तो होगा कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन से एक क्वेश्चन आएगा और एक होगा चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप से, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक घर पर रहें, सुरक्षित रहें और अपने एग्ज़ाम की तैयारी ज़रूर रखें, ठीक है। Thank you.